Hello and welcome to the accounting class. आज की video में हम लोग capital expenditure और revenue expenditure में क्या डिफरेंस होता है इसको समझेंगे। Capital expenditure और revenue expenditure में डिफरेंस को समझना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इसी की बेस पर हम किसी आइटम को फाइनेंशियल स्टेटमेंट या फाइनल अकाउंट्स के ट्रेडिंग और पीएल में लिखेंगे या हम बैलेंस शीट में लिखेंगे। बहुत सारे आइटम आप देखते होंगे कि ट्रेडिंग और पीएल में जाते हैं और कुछ आइटम बैलेंस शीट में जाते हैं। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ये जो बंटवारा होता है किसी आइटम का कि वो ट्रेडिंग या पीएल में जाएगा या बैलेंस शीट में जाएगा, वो इस बेस पर होता है कि वो आइटम किस नेचर का है, वो आइटम कैपिटल नेचर का है या रेवेन्यू नेचर का है। तो इन दोनों में फ़र्क करना बहुत ज़रूरी होता है। इसको समझते हैं हम पॉइंट वाइज। सबसे पहला पॉइंट है मीनिंग। Capital expenditure क्या होता है और revenue expenditure क्या होता है। देखिए, expenses incurred in acquiring and increasing the value of fixed assets are termed as capital expenditure. किसी फिक्स्ड एसेट्स को एक्वायर करने में जो पैसा खर्च होता है और उस फिक्स्ड एसेट्स की वैल्यू बढ़ाने में जो पैसा खर्च होता है वो capital expenditure होता है। मसलन आप ये समझिए कि अगर आपने कोई फर्नीचर खरीदा, बिल्डिंग, लैंड, मशीनरी ख़रीदा है, इसको एक्वायर किया है, तो इस पर जो भी पैसा आपने खर्च किया है ये capital expenditure कहलाएगा। या इसकी वैल्यू आपने बढ़ाई है, जैसे आपकी बिल्डिंग एक थी, उस बिल्डिंग में पाँच मंजिलें थी, लेकिन आपने एक मंजिल और उसमें बढ़ा दी, एक फ्लोर और बढ़ा दिया, कुछ कमरे और बनवा दिए, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने फिक्स एसेट की वैल्यू को इंक्रीज कर दिया, तो ये एक्सपेंडिचर भी कैपिटल ही नेचर का कहलाएगा। दूसरी तरफ revenue expenditure होता है। Revenue expenditures are the expenses incurred as routine business expenses. Business में जो रोज़मर्रा के बराबर के खर्चे होते हैं, जैसे सैलरी, वेजेस, रेंट, कमीशन, ये सब जो एक्सपेंसेस होते हैं जो बिजनेस में बार-बार होते हैं और साल भर होते रहते हैं, इनको हम revenue expenditure कहते हैं। तो पहले आपको ये फ़र्क समझ में आ जाना चाहिए। दूसरा है आपका एग्जाम्पल। हमने कुछ एग्जाम्पल यहाँ दे रखा है और इसको समझने के लिए। Capital expenditure के एग्जाम्पल में किसी फिक्स्ड एसेट को खरीदना, जैसे प्लांट एंड मशीनरी, तो cost of plant and machinery capital expenditure होगा। Land and building, cost of furniture and fixtures, ये सारे आप देख रहे होंगे फिक्स्ड एसेट्स है, इनको अक्वायर करना या इनकी वैल्यू को बढ़ाना capital expenditure होता है। दूसरी तरफ revenue expenditure जो आपके साल भर में होने वाले कई बार होते हैं ये सारे खर्चे, इसमें कुछ कैश एक्सपेंस होते हैं, कुछ नॉन कैश एक्सपेंस होते हैं, जैसे depreciation on plant and machinery. तो प्लांट एंड मशीनरी को खरीदना कैपिटल है, लेकिन उस पर होने वाला डिप्रिसिएशन जो उसकी वैल्यू को कम करता है साल दर साल, उसे डेप्रिसिएशन कहते हैं और वो डेप्रिसिएशन आपका revenue expenditure है। ये नॉन कैश एक्सपेंडिचर होता है, इसमें कैश तो नहीं जाता कुछ आपके पास से, लेकिन उस एसेट्स की वैल्यू कम होती रहती है यूज़ के वजह से, वियर एंड टीयर की वजह से। तो वो जो वैल्यू कम हो रही है उसे डेप्रिसिएशन कहेंगे और वो रेवेन्यू नेचर का होगा। Rent of the building, building आपने खरीदा तो वो तो capital expenditure हुआ, लेकिन अगर आपने बिल्डिंग खरीदा नहीं है, आपने उसे किराए पर लिया है और रेंट आप दे रहे हैं, तो जो रेंट होगा बिल्डिंग का वो रेवेन्यू होगा, क्योंकि रेंट आपको हर महीने देना पड़ेगा। ये जितना दिन आप रहेंगे उतने दिन आपको देना पड़ेगा। उसके अलावा रिपेयर्स एंड इंश्योरेंस, रिपेयर्स कराना बिल्डिंग में या मशीनरी में या जो भी आपकी फिक्स्ड एसेट्स है, फर्नीचर, फिक्सचर्स, तो वो नॉर्मल रिपेयर्स अगर होता है, अगर आप यूज़ करेंगे तो उसमें कुछ खराबी होगी, कुछ वियर एंड टीयर होगा, कुछ टूट फूट होगी, तो उसको आपको रिपेयर कराते रहना पड़ेगा। तो वो जो नॉर्मल रिपेयर होती है उसे revenue expenditure की कैटेगरी में रखते हैं। उसके अलावा एसेट्स के सेफ्टी के लिए, उसको किसी लॉस से कवर करने के लिए इंश्योरेंस भी कराया जाता है। तो अगर एसेट्स को आपने इंश्योरेंस कराया है, मसलन उसका आपने फायर इंश्योरेंस लिया हो या थेफ्ट इंश्योरेंस लिया हो, आग से जल जाने पर होने वाले नुकसान की पूर्ति के लिए आपने इंश्योरेंस कराया हो, या किसी भी तरह का आपने एसेट्स को लॉस का कवर करने के लिए इंश्योरेंस कराया हो, तो वो सभी एक्सपेंडिचर रेवेन्यू इन नेचर के होंगे, क्योंकि ये एक साल के लिए होता है, अगले साल फिर आपको इंश्योरेंस कराना पड़ेगा। तीसरा है आपका पर्पस। पर्पस यानी उद्देश्य क्या है, मकसद क्या है capital expenditure को करने का। capital expenditure को करने का मकसद ये होता है कि इससे आप अपनी फिक्स्ड एसेट्स को अक्वायर कर सकते हैं। अगर आप बिजनेस में फिक्स्ड एसेट्स को खरीदना चाहते हैं तभी capital expenditure करना होगा, या फिक्स्ड एसेट्स की वैल्यू को बढ़ाना चाहते हैं तब फिक्स capital expenditure करना होगा। और capital expenditure इसलिए किया जाता है ताकि वो जो एसेट्स आप अक्वायर कर रहे हैं या जो उस एसेट की वैल्यू को बढ़ा रहे हैं उसको यूज़ कर सकें। ये बात समझिए, जैसे आपने लैंड खरीदी तो लैंड का आप यूज़ करेंगे, बिल्डिंग आपने खरीदी तो बिजनेस में बिल्डिंग का यूज़ होगा, मशीनरी आपने खरीदी तो मशीनरी का बिजनेस में यूज़ होगा। तो फिक्स्ड एसेट्स को अक्वायर करने के लिए और उनको यूज़ करने के लिए capital expenditure किया जाता है। जबकि revenue expenditure जो होता है वो बिजनेस के नॉर्मल ऑपरेशन या नॉर्मल बिजनेस अफेयर्स के लिए किया जाता है। बिजनेस में जो भी नॉर्मल रूटीन अफेयर्स हैं, जो बराबर होने वाले हैं खर्चे, उनको पूरा करने के लिए revenue expenditure किया जाता है। जैसे सैलरी देना, वेजेस देना, कमीशन, डिस्काउंट, रेंट, इंश्योरेंस, ये सब नॉर्मल बिजनेस ऑपरेशंस होते हैं, उनके लिए आपको revenue expenditure करना पड़ता है। दोनों एक्सपेंडिचर के अलग-अलग फ़ायदे हैं। capital expenditure से बिजनेस की कैपेसिटी इंक्रीज हो जाती है। कैसे इंक्रीज हो जाती है? जैसे अगर आपके पास एक मशीनरी है और उस मशीन से आप महीने में दस हज़ार यूनिट प्रोड्यूस करते हैं, तो आपने एक और मशीन खरीदी तो अब आपके पास दो मशीन हो जाएगी। तो जहां एक मशीन से दस हज़ार हो रहा है, एक और आ जाएगी, तो अब टोटल कैपेसिटी दस और दस बीस हज़ार हो जाएगी। तो जब बीस हज़ार यूनिट आप प्रोड्यूस करेंगे तो बीस हज़ार यूनिट को फिर आप सेल करेंगे, फिर उससे होने वाली अर्निंग भी आपकी उसी के अकॉर्डिंग होगी।
तो जब भी कभी आप capital expenditure करेंगे तो उससे आपकी बिजनेस की अर्निंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी, उसके लाभ कमाने की क्षमता बढ़ जाएगी। लेकिन revenue expenditure से अर्निंग कैपेसिटी बढ़ती नहीं बल्कि मेंटेन रहती है। आप जितना कर रहे हैं, जो मशीन आपके पास है आप उसी को चला रहे हैं, उसी को चलाने के लिए जो कुछ भी आपको करना है खर्चे वो आप कर रहे हैं। आपके पास एक मशीन है, एक ही है, लेकिन उसी एक मशीन को चलाने के लिए आपको बिजली की बिल देना पड़ेगा क्योंकि बिजली खर्च होगी। उसी एक मशीन को चलाने के लिए, प्रोडक्शन करने के लिए आपको रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी। तो जितनी ज़रूरत रॉ मटेरियल की पड़ेगी उतना पैसा आपको खर्च करना पड़ेगा रॉ मटेरियल को अक्वायर करने के लिए। आपको एक मशीन चलाना है तो एक मशीन को चलाने के लिए बिजली का जितना खर्च आएगा वो बिजली का बिल आपको देना पड़ेगा। तो रॉ मटेरियल को खरीदना, बिजली की बिल देना, या उस मशीन को जहां आप रखे हैं उस बिल्डिंग में उस बिल्डिंग का किराया देना, तो ये सारी चीज़ें आपकी उस प्रोडक्शन से रिलेटेड तो हैं, लेकिन इसके देने से प्रोडक्शन की कैपेसिटी नहीं बढ़ेगी। प्रोडक्शन की कैपेसिटी जो है वही रहेगी। एक मशीन जितना प्रोड्यूस करती है उतना ही प्रोड्यूस करेगी। Revenue expenditure अर्निंग कैपेसिटी को मेंटेन करता है। यानी अगर आप रॉ मटेरियल देंगे तो मशीन चलेगी, अगर रॉ मटेरियल आप नहीं देंगे तो मशीन नहीं चलेगी, उसका कोई यूज़ नहीं होगा, वैसे ही रह जाएगी। तो Revenue Expenditure करके, यानी हम रॉ मटेरियल खरीद करके, बिजली की व्यवस्था करके हम मशीन को चलाते हैं तो हमारा प्रोडक्शन होता है। तो अगर Revenue Expenditure करते हैं तो हम अर्निंग कैपेसिटी को मेंटेन रखते हैं। बेनिफिट्स हमें जो मिलता है Capital Expenditure और Revenue Expenditure से वो कितने दिनों तक मिलता है? Capital Expenditure का बेनिफिट एक साल से ऊपर के लिए होता है। आप कोई फिक्स्ड एसेट्स अक्वायर करेंगे तो वो साल भर में ख़त्म नहीं हो जाएगी। बिल्डिंग आप लेंगे तो उसकी कुछ लाइफ होगी 10, 20, 15, 25 साल। मशीनरी लेंगे तो उसकी भी कुछ लाइफ होगी जो कि एक साल नहीं होगी, ऑफ कोर्स एक साल से ज़्यादा ही उसकी लाइफ होगी। तो जो भी फिक्स्ड एसेट्स आप खरीदते हैं उसकी लाइफ एक साल से ज़्यादा होती है। इसका मतलब Capital Expenditure जो हम करेंगे उससे जो बेनिफिट मिलेगा बिजनेस को वो एक साल से ज़्यादा के लिए मिलेगा। लेकिन Revenue Expenditure आपका हर साल ख़त्म हो जाता है। आप रेंट देंगे तो जितने महीने का आप रेंट देंगे उतने महीने ही बिल्डिंग यूज़ कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि आप रेंट एक बार देंगे तो बिल्डिंग 10 साल के लिए यूज़ कर लेंगे, है ना, ऐसा नहीं है। तो उसी तरीके से आप जितना खर्च करेंगे उतने दिनों तक ही उसको यूज़ कर पाएंगे। आमतौर से Revenue Expenditure का जो बेनिफिट मिलता है वो एक साल मिलता है। अगर आपने इंश्योरेंस पॉलिसी ली है तो इंश्योरेंस पॉलिसी एक साल के लिए होती है। आप एक साल में इंश्योरेंस एक्सपायर हो जाएगा और फिर से आप अगले साल अगर आपको इंश्योरेंस कराना है तो दोबारा Revenue Expenditure करना पड़ेगा। तो Revenue Expenditure का बेनिफिट ज़्यादा से ज़्यादा एक साल तक ही मिलता है और एक साल में उसका बेनिफिट खत्म हो जाता है। अगले साल फिर आपको अगर बेनिफिट चाहिए तो फिर से वो एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा।
डिस्क्लोजर यानी कहाँ दिखाया जाता है। Capital Expenditure को बैलेंस शीट के एसेट साइड में दिखाते हैं क्योंकि ये फिक्स्ड एसेट से रिलेटेड होता है, तो बैलेंस शीट के एसेट्स में दिखाते हैं Capital Expenditure. जबकि Revenue Expenditure ये एक तरह का एक्सपेंस होता है, इसलिए इसको ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाएंगे या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाएंगे। डिपेंड करता है कि ये कौन से नेचर का है। जो डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं उसको हम ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में दिखाते हैं, जबकि इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जो कि सेल्स और डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड या एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस होते हैं उसको हम लोग पीएल अकाउंट में दिखाते हैं। अब डेबिट, अब ट्रेडिंग में दिखाने वाले एक्सपेंसेस कौन से होते हैं और पीएल में दिखाने वाले एक्सपेंसेस कौन से होते हैं, दोनों ही एक्सपेंसेस जो ट्रेडिंग और पीएल में दिखाए जाते हैं वो अगर हम कैपिटल और रेवेन्यू की कैटेगरी में बांटें तो दोनों ही एक्सपेंसेस जो ट्रेडिंग में दिखाए जाते हैं और जो पीएल में दिखाए जाते हैं वो रेवेन्यू नेचर के होते हैं, जबकि बैलेंस शीट में दिखाए जाने वाले जो भी एक्सपेंसेस हैं वो आपके कैपिटल नेचर के होते हैं। सातवां पॉइंट है नेचर। अगर नेचर के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको बांटा जाए तो इसको हम लोग एसेट्स अकाउंट कहेंगे Capital Expenditure को, और Revenue Expenditure को हम लोग एक्सपेंस अकाउंट कहेंगे। देखिए तीन कैटेगरी एक होती है जो ट्रेडिशनल मेथड होता है जिसमें हम लोग अकाउंट्स को बांटते हैं पर्सनल, रियल और नॉमिनल में। तो अगर पर्सनल, रियल और नॉमिनल की कैटेगरी में बांटना हो तो Capital Expenditure रियल की कैटेगरी में आ जाएगा क्योंकि वो एसेट से बिलोंग करता है, और Revenue Expenditure नॉमिनल की कैटेगरी में आ जाएगा। लेकिन अगर इसके अलावा एक कैटेगरी और होती है जिसको, जिसमें हम लोग आइटम्स को पांच कैटेगरी में बांटते हैं, वो होता है मॉडर्न मेथड्स। जब हम लोग मॉडर्न मेथड्स ऑफ जर्नलाइजिंग पढ़ते हैं तो उसमें सारे आइटम को पांच कैटेगरी में बांटते हैं। उन पांच कैटेगरी में होता है एसेट्स, लायबिलिटी, कैपिटल, रेवेन्यू और एक्सपेंसेस। तो इन पांच कैटेगरी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बांटें तो Capital Expenditure एसेट्स वाले अकाउंट में जाएगा, और उसी पांच कैटेगरी में अगर हम लोग रेवेन्यू को रखेंगे तो वो एक्सपेंस अकाउंट की कैटेगरी में जाएगा। तो ये तो हो गया कैटेगराइजेशन। अब लास्ट पॉइंट है रिकॉर्डिंग या जर्नलाइजिंग। जब हम रिकॉर्डिंग करेंगे यानी जर्नल बनाएंगे तो उस जर्नल बनाते वक्त Capital Expenditure को कहाँ ट्रीट करना है, कैसे करना है और रेवेन्यू को कैसे करना है उसको देखते हैं। Capital Expenditure को एसेट्स अकाउंट में हम लोग डेबिट करते हैं। अभी पिछली स्लाइड में मैंने देखा कि Capital Expenditure एसेट्स नेचर का होता है, इसलिए इसको हम लोग पर्टिकुलर एसेट्स अकाउंट में डेबिट करेंगे। जैसे मान लीजिए आपने फर्नीचर खरीदा तो फर्नीचर अकाउंट डेबिट, मशीनरी खरीदा तो मशीनरी अकाउंट डेबिट, वो उसी पर्टिकुलर अकाउंट को ही डेबिट करेंगे। लेकिन अगर Revenue Expenditure आप करते हैं तो Revenue Expenditure करने में जिस भी चीज़ के लिए आप कर रहे होंगे तो वो एसेट्स को आप डेबिट नहीं करते हैं, बल्कि वो एक्सपेंसेस को डेबिट करते हैं। जैसे कोई एसेट्स है उसकी रिपेयरिंग आपने कराई जो कि नॉर्मल रिपेयरिंग है जो हर साल हो रही है, तो वो नॉर्मल रिपेयर्स के लिए उसको आप लिखेंगे रिपेयर्स अकाउंट डेबिट।
वो मशीनरी अकाउंट डेबिट में नहीं जाएगा। समझ लीजिए इस बात को। आप मशीन की रिपेयर कराएंगे, हर साल जो कराते हैं, जो नॉर्मल रिपेयर है, तो उसके लिए आप क्या लिखेंगे, repairs account debit. Repairs account यहाँ पर एक एक्सपेंस अकाउंट हुआ। लेकिन अगर कैपिटल नेचर का एक्सपेंडिचर होगा, जैसे मशीनरी आप खरीद रहे हो या मशीनरी में मेजर रिपेयर आप कराते हैं, एक बड़ी रिपेयर करा रहे हैं, या मशीनरी का कोई नया पार्ट्स लगा रहे हैं उसमें, तो वो कैपिटल नेचर का हो जाएगा और उस केस में फिर मशीनरी अकाउंट को डेबिट किया जाएगा। तो ये डिफरेंस है दोनों में। नॉर्मल एक्सपेंडिचर होगा तो उस एक्सपेंस को डेबिट करेंगे, हैवी एक्सपेंडिचर होगा और उससे बेनिफिट कई साल तक मिलने वाला होगा तो वो कैपिटल नेचर का होगा, इसलिए उस एसेट्स को डेबिट करेंगे। उम्मीद करते हैं आपको इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी होगी। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन प्रेस कर दें। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching. अपना बहुत ख्याल रखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।